Hello everyone मेरा नाम Aman तो आज हम शुरू करेंगे अपनी जो कैटेगरी स्कृतार एक है जिसको हम आज जो हम डिलीट करना बेसीखेंगे आज इसको हम डिलीट करना भी सेखेंगे और इसका जो स्टेटर सब्सक्राइब होगी हम अने डिसेबल कर सेखें लाइक जो हमने प्रोड़क्स वरे सेक्शन में किया थी ठीक है तो फिर्स्ट आफ वाल हम क्या कर देंगा हम जाएंगे अपने वाइब डोट बीएश्वी में हमें एक आपनी रोट में ठीक है वहाँ पे जाकर हमागे एक रौट करेंगे दिलीट का ठीक आज फिए कंगत करेंगे ओनकर यहां छिए को यहाndर एक है को पर करनें सरी पार जाएंगे एंगे एडिड की जगा मैं करके me डीक dia त שמח तो यहां पर यहां पर पॉब्लिक फॉंक्शन क्रेट करूंगा मैं ठीक है इसका नाम रखोंगा मैं पॉब्लिक फॉंक्शन डिलीट कि इसके बाद मैं यहां पर लिखोंगा डॉलर आईडी करने अपना प्रड़क्ट यहां पर फर्स्ट आफ ना कोल करूंगा अपना कैटेगरी का मोडल वेर आईडी इसकोल टू डॉलर आईडी डिलीट ठीक है और उसके बाद आएगा हमारे पास यहां पर हम लगाएंगा अपने अलर्ट का सक्सेस मैसेज जो हमने अपने प्रड़क्ट वोले सेक्शन में भी किया था और फर्स्ट में आजएगा हमारे पास डिलीटिड सक्सेस मैसेज ठीक है एंड नेक्स आजएगा हमारे पास रिटर्न रिजियरेक्ट रिजियरेक्ट बैक ठीक है इसको सेफ किया और हम ओपर ओके रिटर्न रिजियरेक्ट बैक और मैं इसको पर यह अलर्ड का हम इसको यहां पर कोल भी कर लेते हैं और यहां पर जो फंक्शन हेगा हमारे पास वह बिसिकली हैडर पे जो हम कोल करेंगे वैलिए वह यहागा यूज डियर आशिज रिट अलर्ट फिकेट अलर्ट जो हमने सब्सक्राइब भी दिया था ठीक है तो प्रोटक्स वेले कंट्रोलर में भी आप देख सकते हैं यह चीज़ हमने एड़ की थी सक्समेसिज की दुरान तो यही मैंने इसको कोल किया तो इसको मैं सेफ करूंगा तो हम जाएंगे अपने साइड बार वाले ब्लेड फाइल में ऑन यहां पर मैं यह आप देख सकते हैं चाटेग्रीए है और सबीच पर यह पर में पैसे को क्ट अब हैं यह चो क्टिकरी और देख सकते हैं जो प्टन इसको मैं प्रिसकर दिया क्लिए मिन मैं इसकÖ refresh करता हूं तो let's see हम अपना a category डेलीट करके देटा है कि वे टिया यह निकी है कि आप कि अप मैं जो डेशते हैं है कि अब मैं सको एंड़ ब्रॉडक्ट करता हूं यहां से को तो यह देखिए हमारा जो डिरीड कैटेगरी था उइक डिलिडियर कैटेगरी कैटिकरी तो तो नेक्स-टेप अगरने यहां इसको शेटर्स चेंज करना में लाइप जो आप इसको क्रिक्टर पाले में है इसको शेटर्स capaz करने तो first of all, मैं करनों का यहां पर view category थी, यहां पर first of all, मैं अपनी जो view product लिया था, मास से मैं इसको copy करनों का, जीजे जो हमारी same थी, हमारी चीजे यह बसी almost same रहनी हैं, लेकिन first of all, हम तोपर करेंगे, यहां पर अपने one of the road करेंगे, करना और इसको मैं यहां से कोपी करता हूं सौरी यह जो परोदय potem के वार क्टेगरी कर दो ख Arms क्टेगरी कर दो नहीं कि व्यादए करा नहीं कि थाана हमारी model होगा वह चेंज होगा ठीक है यहां पर मैं करता हूंगा category ठीक है यह model हमारा चेंज होगा हम category में status update करें ठीक हमारा almost same function जाएगा ठीक हमें safe किया next step हमारे पास view category में जो status का toggle बढ़ना था उसको add करना first of all यहां पर तो मैं एक success message लगाता हो ना first of all यहां जाएंगे व्यू प्रड़क्स में व्यू प्रड़क्स जाने में के बाद हम यह भी देख सेंगे यहां पर जो success और error वाला message था उसको हमने शोग कर वाया हुआ ठीक है इसको मैं यहां से copy करूंगा ठीक है same चीज व्यू प्रड़क्स में गया हमें जो पहले और यहां लगाया हुआ तो उसी को हम यूज कर लेंगे ठीक है यह टीडी से मैं यहां पे टेबल रोगा है टेबल डैटा जो जो भी है इसको मैं यहां से प्राड़ूं कोपी किया मैंने ठीक है और same जाके मैंने वहां प स्टेटस बाकि सेम चीज वही देगा बाकि यहां पर भी आजएगा कैटिकरी जहां प्रोड़क्स होगा हुआ कैटिकरी ठीक है तो यहां पर डिसेबल अनेबल डिसेबल ठीक है कैटिकरी आईडी जाटा टोगल पस यहां पर भी ठीक है और यहां पर भी आजएगा कैटिक कि फिर यहां में कर दें listen खी ओ टिक है तो हम जाएंगे अपने ऊ तो क्या कहते हैं, Master do bladable file में ठीक है, यहां पर हमने एक script भी लगा हुआ था, तो जो script लगा हुआ था, basically यह था, product status ठीक है, यह basically हम यहां से यह सारा code उठाएंगे, ठीक है, product status से लेके, तो हम, यहां पर मैं एक comment भी कर देता हूँ, update product status, ठीक है, तो मैं यह सारा code यहां से उ प्रेट हूँगा, यहां तक ठीक है, यहां से मैं सारा copy किया, copy करने के बाद, यह जितना भी होगा, copy इसके बाद, यहां पर आके, मैं इसको paste कर देता हूँ, ठीक है, और next आजएगा मारे पस, यहां पर इसका मैं comment डाल देता हूँ, update category status, ठीक है, तो यहां पर आजएगा म हमारे पस category status, उसकी class हाजएगी, ठीक है, और next हाजएगा हमारे पस same, हमारे पर process रहेगा, बस हमारा route भी change हो जाएगा, यहां पर आजएगा category, ठीक है, बाकी same रहेगा, same to same, बाकी भी यहां पर category हाजएगा, ठीक है, तो let's see, हमारे इसको save करता हूँ, हमारे इसको refresh करता अब लाइक है, इसको status भी change करके दीक हो, जी हां अब देखे मैं इसको status disable करता हूँ, तो liked की अब देखते हम बड़क करता हैं यह नहीं, जी हां आदिकिया status disabled होगा यहां ठीक हो ठीक है, और इसकी यहां पर status की देखना value भी change होगी होगी, अब यह देखिए, अब यहां प आज हमने यह भी देख लिए आज हमने देखा इसका status कैसे change करते हैं और हम इसको delete भी किया ठीक है तो चलिए चलिए मैं इसको एक और entry आड़ कर देता हूं डिक है कि हमें 6 entry रही है क्योंकि हमारे जो first जो main page पे जो main पे जो main जो है 6 है ठीक है तो यहां पर मैं लिख देता हूँ woman shoes जो मैं एंट्री डिलीट की थी मैं इसको दुबार एड़ कर रहा हूँ यहां पर मैं लिंक दूँगा woman shoes ठीक है तो इसके बाद यहां पर भी description आज़ी की woman shoes ठीक है इसको मैं save किया तो हमारी category add होगी है ठीक है तो यहां पर category add है इसको reader करते हूं view category में ठीक है यह वह add category में show कर रहा है तो add category में अगर मैं जाओंगा तो यह आप देख सकते हैं मैं रिडिक्शन लगी अपर यहां पर जाओंगा view categories में रिडिक्शन करा देता हूं इसकी ठीक है तो यह ठीक हो गया और next step अब हम जो हम देख रहे हैं अब हमारे दो चीज़ें कवर होगी है एक तो हमारी आप देख सकते हैं category भी आगी है ठीक है और यह हम products भी add कर वासब करें ठीक है admin panels से ठीक है तो next step आप देख सकता है हमारे जो design में रहागी है वह है banners ठीक है तो next video में हम इंशाला use करेंगे यह banners कैसे add करते हैं homepage ठीक है तो next हम इधर एक banners का module add करेंगे ठीक है प्लीज लाइक कीजएगा और मिलते हैं next video में और next video में हम आपको बताया के banners स्ट्राट करेंगे तो मिलते हैं लाहाँ अफिज मिलते हैं कल तो please में इस पोड़ कीजिए और मेरी वीडियो से ज़रूर शेयर किया करें अपने फ्रेंड्स के साथ तो मिलते हैं next video में